AILET PG 2024 के अंदर एक नया एग्जाम पैटर्न लॉन्च होने से स्टूडेंट्स के मन में काफी ज्यादा कंफ्यूजन है कि सर हमें कौन से टॉपिक्स पे ज्यादा टाइम देना है, किस टॉपिक पे हमें कम टाइम देना है, कौन सा सब्जेक्ट हमें पढ़ना है, कौन सा हमें नहीं पढ़ना है। ये जितने भी आपके क्वेश्चन है उनका एक पूरा once and for all complete answer मैं इस वीडियो के अंदर देने जा रहा हूं, जहां पे मैं डिस्कस करूंगा पूरा Complete Syllabus कि आपको कौन से टॉपिक्स किस सब्जेक्ट के अंदर देखने हैं, कौन से नहीं देखने हैं, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, किस पे टाइम वेस्ट नहीं करना है। सारी बातें हम लोग एकदम डिटेल में करेंगे। तो अगर आपने Sambhav Law के चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लीजिए। अब चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये बात करते हैं कि आपके आपके जो पूरे का पूरा सब्जेक्ट्स जो है आपके, उनको आप कैटेगराइज कैसे करोगे, because without categorisation execute कर पाना यहाँ पे कहीं ना कहीं कठिन होने वाला है। तो आप ये समझ के चलिए कि देयर आर फोर पार्ट्स जो कि आपको यहाँ पे बनाने हैं, फोर क्वाड्रेंट्स आप मान सकते हो। पहला क्वाड्रेंट है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का, ठीक। दूसरा क्वाड्रेंट है क्रिमिनल लॉ का, तीसरा क्वाड्रेंट है यहाँ पे बिजनेस लॉज का, और चौथा है आपका अदर लॉज का, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के अंदर आपका कौन सा पार्ट आता है? आपका पार्ट आता है कॉन्स्टी का, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का, लेबर लॉ का, एनवायरमेंट लॉ का, जो उससे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो कि कहीं ना कहीं काफी हद तक डिपेंडेंट है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ और उसके अंदर जो बिल्ड हो रही है आपकी पूरी लीगल जूरिस्प्रूडेंस या जो लीगल प्रेसिडेंस है उसके ऊपर बेस्ड है, वो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट के अंदर मैंने रखे हैं। फिर आपके जो क्रिमिनल लॉ वाले पार्ट्स हैं उसके अंदर आपका आईपीसी, सीआरपीसी, एविडेंस और बाकी जो आपके वेरियस सब्जेक्ट्स हैं वो आपके आते हैं। बिजनेस लॉज के अंदर अगर आप बात कर रहे हो, बिजनेस लॉज के अंदर आपके कंपनी लॉ, टैक्स लॉ और बाकी के जो आपके सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपको देखने हैं नहीं देखने क्या है उसके बारे में बात करेंगे। जो आपके अदर आपके सब्जेक्ट्स होंगे उसके अंदर फैमिली, जूरिस्प्रूडेंस, इंटरनेशनल लॉ, उनको कैसे करना है, कैसे प्रिपेयर करना है, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम लोग शुरू करें कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के पार्ट के साथ, तो यहाँ पे दो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स आपके कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ यहाँ पे हो जाता है। इसके अंदर भी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर आपको पार्ट थ्री के ऊपर काफी अच्छे से ध्यान देना है, बिकॉज पार्ट थ्री के अंदर सबसे ज्यादा यहाँ पे लीगल रीजनिंग के क्वेश्चंस बनते हैं, फंसेंगे आपके यहीं से। उसके अलावा आपके जितना स्टेट का और यूनियन का जो आपका पूरा पोर्शन है ना, एग्जीक्यूटिव वाला, लेजिस्लेचर वाला और जुडिशरी वाला, उसको आपको कायदे से करना है। उसके अलावा इस चीज का ध्यान रखिएगा कि जब आप बात कर रहे हो इमरजेंसी प्रोविजंस की, या फिर आप बात करते हो इलेक्शन प्रोविजंस की, या फिर आप बात करते हो जो अमेंडमेंट वाला प्रोविजन है पूरा, ये जितने आपके प्रोविजंस ऐसे हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट होते हैं from exam point of view, आपको सारे के सारे अच्छे तरीके से करना है। और उसके बाहर अगर आप बात एकदम एम्बिट की करते हो कि हमें क्या जो पार्ट आर्टिकल्स वन से लेके फोर है या आपका सिक्स है, सेवन है, एट है, मतलब पार्ट वन पार्ट टू करना है, जो बाकी के आपके उनके अंदर आपको मेरे ख्याल से जाने की जरूरत उतना नहीं है, उतना यहाँ पे ये लोग नहीं जाएंगे उस तरीके से कि क्वेश्चंस वो लोग एकदम ही वाइल्डली बिल्कुल ऐसी जगहों से पूछे जहां से बिल्कुल आने का चांस नहीं है। They will stick themselves towards the main establish pattern कि वो केवल और केवल उन पोर्शन से सवाल पूछेंगे जो कि एक उम्मीद की जाती है कि स्टूडेंट को आएगा। बिकॉज जो क्वेश्चन पेपर है उसका यहाँ पे जो मेन आपका समझ लो मोटिव है वो ये नहीं है कि आपको वो क्वेश्चन करे कि आपकी नॉलेज कितनी है, बेर एक्ट आपने कितने अच्छे से रटी है।
उसका मेन पर्पज ये है कि आपकी रीडिंग एबिलिटी और लीगल रीजनिंग की स्किल्स कितनी अच्छी है, ठीक है। सो आपको यहाँ पर जो मेन मेन प्रोविजन है, सब्सटैंटिव प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो करना है। मैंने आपको बता दिया कौन कौन से। इसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंदर भी अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी मेक श्योर करिए कि आप केवल, जैसे मान लीजिए नेचुरल लॉ हो गया, नेचुरल जस्टिस हो गया, उसके बाद आपके आ, पूरे प्रोविजंस हो गए, आप मान लीजिए सेपरेशन ऑफ पावर्स हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स हो गए, उसके अंदर जो मेन डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के पावर्स होते हैं, जो मेन मेन कॉन्सेप्ट है केवल उस पर ध्यान दीजिए, बाकी उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। उसके बाद अगर आप बात करते हो लेबर लॉ के अंदर, तो लेबर लॉ के अंदर ये जितनी मैंने बेयर एक्ट मेंशन करी है ना, इनको जाके बस ऊपर से इनका एक ग्लांस ओवर ले लीजिए, ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। इनके अंदर जो मेन मेन केसेस, जैसे मान लो बैंगलोर वाटर सप्लाई केस हो गया, या फिर मान लो और भी कोई ऐसे केसेस हो गए जिसमें कि आपको डेफिनेशन के ऊपर चार पांच केस मिल गया, एक सीरीज ऑफ केस मिल गया किसी भी एक्ट के अंदर, चाहे आप इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट्स में जाओ, चाहे आप मिनिमम वेजेस में जाओ, चाहे आप इसके अंदर जाओ फैक्ट्रीज एक्ट के अंदर, सबके अंदर आपको ऐसे डेफिनेशन क्लॉज के अंदर मिलेगा, या किसी इंपॉर्टेंट प्रोविजन पे, जैसे मान लो स्टैंडिंग ऑर्डर हो गया उस पर मिलेगा। तो उन मेन मेन टॉपिक्स को आपको कर लेना है। यहाँ पे आपको बेयर एक्ट रटने की जरूरत उतना नहीं है, जस्ट मेक श्योर कि जो कॉन्सेप्ट है उसको आप समझो। फिर सेम फंडामेंटल यहाँ पे प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे इन्वायरमेंट लॉ के अंदर भी कि भैया जितने ये वाले आपके बेयर एक्ट आपको दिखाई दे रहे हैं ना, इनको आपको अच्छे से करना है। मैंने बेयर एक्ट आपके इसीलिए सीधे सीधे यहाँ पे मेंशन कर दिए कि जो आपको पढ़ने उसके बाहर एम्बिट के जाने की जरूरत यहाँ पे आपको नहीं है। बिकॉज अगर आपको ये बेयर एक्ट, तो ये अगर आपको प्रोविजंस आते हैं ना, तो मान लो इसके बाहर से भी आया तो भी आप काफी हद तक आंसर यहाँ पे कर पाओगे। और आपका मेन जो काम है वो है आपको इन्वायरमेंट लॉ का इथोस जो पूरा है समझने की जरूरत है कि इन्वायरमेंट लॉ है क्या, कैसे वो इमर्ज हुआ, फिर यहाँ पे जो पूरे सीरीज ऑफ केसेस आए हुए एमसी मेहता वाले या टी एन गोदावर्मन वाले, उन केसेस का पूरा एक डिटेल होना चाहिए। इंटरनेशनल आप बेसिकली रियो डिक्लेरेशन की बात करो या फिर जितने इंपॉर्टेंट आपके इवेंट्स हुए उनकी हिस्ट्री क्या थी वो आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद जब आप इन बेयर एक्ट्स पे आते हो, फिर एज आई सेड केवल इंपॉर्टेंट प्रोविजंस पे आपको ध्यान देना है कि भाई इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है क्या, उसके अंदर के जो इंपॉर्टेंट पावर्स है गवर्नमेंट की भाई वो क्या है, किन किन चीज़ों पे वो अप्लाई करता है, उसका ज्यूरिसडिक्शन किस तरीके का है, ये सारी चीज़ों पे ही आपको ध्यान देना है। जो डेफिनेशन क्लॉज है उस पर ध्यान देना है, ज़्यादा बाहर उसके पढ़ाई आपको नहीं करनी है। यू डोंट हैव टू, मतलब जैसे आप CLAT PG के अंदर पूरा आप स्कॉलर बनने की कोशिश करते हो ना कि आप ये भी पढ़ रहे हो, फिर उसके साथ केस लॉ भी जोड़ रहे हो, फिर ये भी कर रहे हो, वो काम यहाँ पे जरूरी नहीं है। यहाँ पे आपको you have to only stick towards जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो, और साथ में जो उससे जुड़े हुए केसेस हैं वो, और उनके अंदर क्या हेल्ड करा गया था वो, दैट इज इट. मेन काम आपको कोशिश ये करनी है, प्रैक्टिस ये करनी है कि जितने आप एमसीक्यूज लगाओ उतना अच्छा यहाँ पे रहेगा। उसके बाद जो एक और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपकी बेयर एक्ट है जो आपको देखनी है वो है आर्बिट्रेशन एंड कंसिलिएशन एक्ट। इसको प्लीज छोड़ के मत जाइएगा। इसमें से क्वेश्चन आने का बहुत ज्यादा चांस होता है कि आप एडीआर के पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप इस सब्जेक्ट को पूरी तरीके से पढ़ रहे हो तो आप कहीं ना कहीं इसको सीपीसी से भी थोड़ा सा कनेक्ट करके चलोगे, और उसके अलावा आप आर्बिट्रेशन कंसिलिएशन एक्ट पे ऊपर आओगे तो आपको इसको अच्छे से करके जाना है। इंपॉर्टेंट इसके जो आपके जितने प्रोविजंस हैं उनको प्लीज करिए, उनके जो केसेस हैं उनको आप करिए, जैसे आप एफकॉन्स वाकरे केस हो गया, जो बाकी आपके केसेस हो गए उनको करके जाइए, ज्यादा डीप में करने की इसको जरूरत नहीं है एज आई सेड.
उसके बाद अगर आप मान लो AILET और क्लैट एग्जाम की तैयारी साथ में करना चाहते हो तो हमारे पास अवेलेबल है AILET प्लस क्लैट का यहाँ पे एक प्रिपरेशन कोर्स पूरा का पूरा। ये जो आपका कोर्स है ये केवल सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का आप, आपका मिलेगा, फाइव ट्रिपल नाइन बेसिकली इसकी जो प्राइस है वो रहेगी। इसके अंदर हम लोग आपको सारे के सारे AILET और CLAT PG से जुड़े हुए जो वीडियो लेक्चर्स है, जो सब्जेक्ट्स कवर्ड है, सारे के सारे कवर करके आपको देंगे। साथ ही में मॉक पेपर्स हम लोग AILET और क्लैट दोनों के प्रोवाइड करेंगे। साथ में AILET PG के लिए आपके स्पेशल लेक्चर्स भी हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें कि हम लोग हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहाँ से आपके जो लीगल रीजनिंग वाले पोर्शन है उसको आप बेसिकली जो क्वेश्चन आते हैं उनको आप सॉल्व करोगे। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे कवर्ड है। तो अगर आपको प्रिपरेशन में हेल्प चाहिए तो आप डेफिनेटली यहाँ पे सोच सकते हो ज्वाइन करने का। इसके बाद मैं बात करूँ बिजनेस लॉ वाले पार्ट के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें प्रिपेयर करनी है, तो इनके अंदर जो तीन सबसे इंपॉर्टेंट आपके बेयर एक्ट्स हैं वो है आपके Indian contract act, Indian companies act और ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट। इसके अलावा जितने आपकी ये वाली बेयर एक्ट्स आती है ना, ये जितनी आपकी इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी भी मान लो, ये उतनी इंपॉर्टेंट अभी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूँगा नहीं है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट भी मैं कहूँगा कि एनआई एक्ट भी हो गया, पार्टनरशिप हो गया, मोटर व्हीकल, इन सबके अंदर आपको बस मेन मेन जो प्रोविजंस आपके हैं ना वो आपको देख के चलने। खास करके जैसे मान लीजिए मैं स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की बात करता हूँ या सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट की बात करता हूँ, इनके अंदर थोड़े थोड़े ऐसे प्रोविजंस होते हैं जिनके ऊपर क्वेश्चंस बन सकते हैं because they are related to our concept, ठीक है। फिर अगर इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की बात करें तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आपको पूरा पढ़ना है। उसके अंदर भी ये ध्यान दो कि भैया जो इंपॉर्टेंट आपके पार्ट्स हैं, जैसे कि मान लो आप बात करते हो शुरुआत से वन से लेकर सेवेंटी फाइव पूरा जब आप गए वो आपने पढ़ लिया, फिर बेलमेंट, प्लेज, उसके अलावा जो आपके पूरे प्रोविजंस आते हैं कि कैसे आपको डैमेजेस का पूरा वो बनेगा, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का क्या वो बनेगा, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। इनके अंदर के इलस्ट्रेशंस और इनके अंदर के केस लॉस को आपको अच्छे से करना है, you have to make sure of that. Companies act के अंदर भी वही सेम फंडा है, आपको बेयर एक्ट यहाँ पे उसके अप्रोच से नहीं पढ़ना, बेयर एक्ट के हिसाब से सब्जेक्ट को मत पढ़ना, टॉपिक के हिसाब से सब्जेक्ट को पढ़ोगे ज़्यादा सही रहेगा। आप गए, आपने मान लो यूट्यूब पे कोई भी वीडियो खोला या फिर आपने कोई भी किताब खोली, उसके अंदर जाओ देखो मीटिंग्स, मीटिंग्स के बाद ये देख लो कि भैया जो आपके डायरेक्टर्स होते हैं वो कौन होते हैं, उनकी पावर्स क्या होती है वो देख लो, फिर कितनी टाइप की कंपनीज होती हैं, कंपनीज के अंदर पीएससी को कॉर्पोरेट वेल क्या होता है, ये सारे कॉन्सेप्ट देखते हुए चलो। बेयर एक्ट के ऊपर दिमाग मत लगाना कंपनीज एक्ट के अंदर, ये बता दे रहा हूँ। सेम चीज टीपीए के साथ भी है, टीपीए की भी बेयर एक्ट अगर देखने गए तो भैया फिर लड़की जाओगे, इतनी लंबी चौड़ी पढ़ाई है उसकी, आपको टॉपिक्स पे ध्यान देना है। ये देखो कि टॉर्ट क्या है, ये देखो बेसिकली कि आपका लीज क्या है, मॉर्गेज क्या है, एक्शनेबल क्लेम क्या होता है, डेफिनेशन क्लॉज में क्या क्या दिया हुआ है, कौन सी ऐसी चीज है जो कि एक आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी है, कौन सी ऐसी चीज है जो कि मूवेबल प्रॉपर्टी है। उसके अंदर आपका मेन फोकस ये होना चाहिए कि आपके पास वो ज्ञान हो जिससे कि आप प्रॉब्लम्स जो होती हैं, जो बनाई जाती हैं ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर, उनको सॉल्व कर पाओ। जैसे कि आपको डॉक्ट्रिन ऑफ पार्ट परफॉर्मेंस हो गया, डॉक्ट्रिन ऑफ इलेक्शन हो गया, इस टाइप के जो टॉपिक्स है उनके ऊपर बहुत ही बढ़िया लीगल रीजनिंग के क्वेश्चन बनते हैं, उन पे आपका खास फोकस होना चाहिए। आप किसी भी कंसेप्ट के अंदर, जैसे मान लीजिए टाइप्स ऑफ मॉर्गेजेस मान लो दिया हुआ है, तो टाइप्स ऑफ मॉर्गेज किस टाइप की होती है, क्या इंग्रेडिएंट्स होते हैं, क्या चीज किसको कैसे डिफरेंशिएट करती है, उन टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे ज्यादा आपको उम्मीद है आने की, तो आपको उन चीजों पे ज्यादा ध्यान देना है। आपको बेयर एक्ट उतना मतलब यहाँ पे नहीं है। I hope कि मैं जो पॉइंट है वो अपना मैं क्लियर कर पा रहा हूँ कि किस तरीके से आपको सिलेबस पे ध्यान देना है।
इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं क्रिमिनल लॉ के पार्ट्स की, तो यहाँ पे आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस, ये जो तीन सब्जेक्ट है इसमें आईपीसी के अंदर as I had already said important parts पे ध्यान देना है। मतलब जो आपका डेफिनेशन क्लॉज है उस पर ध्यान होना चाहिए। उसके बाद आप बात कर रहे हो तो आपका जो ऑफेंसेस वाला पूरा पार्ट है, ऑफेंसेस अगेंस्ट बॉडी वाला, ऑफेंसेस अगेंस्ट आपका, आपके जो प्रॉपर्टी और बाकी चीज़ें हैं वो आ रहा, आपका जो जनरल एक्सेप्शंस के क्लॉजेज हैं पूरे वो वाले आपके अच्छे से होने चाहिए। उसके आगे की जो आपके प्रोविजन है 511 तक जिसमें भी आपके मेन मेन ऑफेंसेस डिफाइंड है वो आपके सारे के सारे अच्छे से होने चाहिए। बीच वाले जो प्रोविजन है जिसमें कि इधर उधर का थोड़ा थोड़ा पेटी ऑफेंस हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो सब अगर डिफाइंड है उस पर तो मत जाओ। खास ध्यान इस चीज पे रखो कि आपको जितने भी इलस्ट्रेशंस हैं, जितने भी केस लॉज हैं, उनका अच्छा ज्ञान हो। फॉर एग्जाम्पल मर्डर है, मर्डर कल्पेबल होमिसाइड में भैया डिफरेंस क्या है, जो मर्डर होता है उसके एक्सेप्शंस क्या है, कल्पेबल होमिसाइड्स के एक्सेप्शन क्या है, कब एक culpable homicide amounting to murder होगा, कब अमाउंटिंग टू मर्डर नहीं होगा। इस टाइप के अगर आपको सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, आपकी नॉलेज ऐसी होनी चाहिए कि आप इन चीजों को आंसर कर पाओ। That is the main fundamental जो AILET यहाँ पे आपका टेस्ट करेगा। तो आप समझ रहे हो ना कि पढ़ाई आपकी किस तरीके से यहाँ पे जाने वाली है। सेम चीज सीआरपीसी के अंदर भी है कि भैया अरेस्ट पढ़ लिया, बेल पढ़ लिया, उसके अलावा जो ट्रायल है वो पढ़ लिया, ट्रायल कितने टाइप की होती है वो पढ़ लिया, उसके बाद ये देखने का कि जजमेंट जो है, जजमेंट कैसे वो होता है, उसके इंग्रीडियंट्स क्या होते हैं, ये सारी चीजें आपको देखने की जरूरत है। आपको इधर उधर भागने की ज्यादा जरूरत नहीं है। डेफिनेशन क्लॉज मेन इंपॉर्टेंट है। एविडेंस एक्ट के अंदर भी जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं केवल उनको देखो, इलस्ट्रेशंस पे ध्यान दो, जो आपकी एग्जांपल्स दी उस पर ध्यान दो। बिकॉज आपको मैं एक पते की चीज ये बताऊं कि एविडेंस लॉ, आईपीसी, कॉन्ट्रैक्ट्स, उसके बाद आपका लॉ ऑफ प्रॉपर्टी जो है आपका वो, और आपका लॉ ऑफ टॉर्ट्स और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, ये आपके वो छह सात सब्जेक्ट्स हैं जिसमें कि सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आज तक यहाँ पर पूछे गए हैं AILET के एग्जाम के अंदर। तो आपको सबसे ज्यादा ध्यान इन्हीं सब्जेक्ट्स के ऊपर लगाना है। ये चीज मैं आउटराइट नहीं बताता हूँ बिकॉज नहीं तो ऐसा क्या होगा कि आप लोग जो है केवल इन्हीं सब्जेक्ट्स पे फिर ध्यान देना शुरू करके बाकी आप पढ़ना भूल जाओगे। ऐसा मत करना, बिकॉज AILET ये चीज जानता है कि आप इन सब्जेक्ट्स पे अगर केवल फोकस करके आ रहे हो तो वो आपको ब्लाइंड साइड कर सकता है। लेकिन आपको कोशिश क्या करनी है, सब कुछ पढ़ना है, सब कुछ पढ़ के जाइए, छोड़िए कुछ नहीं। उसके बाद आपका ये जितने बेयर एक्ट्स दिए है ना, इनको केवल ऊपर ऊपर से याद देख लेना, ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत है नहीं, ठीक है। मैंने केवल मेंशन इसलिए कर दिया कि मान लो गलती से अगर क्वेश्चन उठ के चला आया then that is different funda. अगर आप क्लैट की तैयारी करो तो इनको तो आपको करके वैसे भी जाना है, लेकिन मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट ये वाले टॉपिक्स आपके नहीं होने वाले हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। उसके बाद जब मैं अदर लॉज की बात करता हूँ तो इसके अंदर देखो इंटरनेशनल लॉ क्या जब बात कर रहे हो तो इंटरनेशनल लॉ के अंदर फिर से आपको कोशिश ये करनी है कि आप टॉपिक वाइज जाओ। बेयर एक्ट्स के ऊपर जाने की उतनी जरूरत नहीं कि यूडीएचआर के किस आर्टिकल में क्या दिया है या फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जो आपका पूरा आ, वो है आपकी एक्ट है उसके अंदर क्या टॉपिक्स में क्या दिया है, कैसे, वो सब पे मत ध्यान दो यार। रेफ्यूजी क्या होता है, असाइलम क्या होता है, रिकग्निशन क्या होता है, लॉ ऑफ सीज क्या होता है, लॉ ऑफ सीज के फंडामेंटल्स क्या होते हैं, कितने टाइप के जुरिस्डिक्शन यहाँ डिवाइडेड है, यूनाइटेड नेशंस के कन्वेंशन कब हुए थे, क्या वो, ये सब चीज़ों पे ध्यान दो। ये सब उसको पढ़ने मत बैठ जाना कि भैया बेराक के अंदर एक एक हम लोग ना आर्ट सेक्शंस और आर्टिकल रट लें, वो पगला रही है ना, ये सब काम मत करो प्लीज। सीधे सीधे टॉपिक्स रटो, काम खत्म। जूरिस्प्रूडेंस के अंदर भी जो पढ़ाई है वो ऊपर ऊपर से करो, बहुत डीप पढ़ाई की यहाँ पे जूरिस्प्रूडेंस के अंदर जरूरत नहीं है, बिकॉज जो आपका क्वेश्चंस आएगा वो आपके फंडामेंटल जो आपके प्रिंसिपल्स हैं उस पर आएंगे, और बेसिकली जो इंग्लिश बेस्ड पैसेज का पैटर्न होता है ना एक, उसके ऊपर कहीं ना कहीं यहाँ पे फोकस होगा, तो आपको उतना ज्यादा ध्यान यहाँ पे देने की जरूरत नहीं है उसके ऊपर। सिंपल सी बात है, जूरिस्प्रूडेंस को थोड़ा सा लाइटली भी पढ़ोगे तो चल जाएगा, उतना हैवी यहाँ पे फोकस होता भी नहीं है, AILET exam में पहले हुआ भी नहीं है और ना अभी मुझे लगता है होने का चांस है मेरे हिसाब से। उसके बाद आप जब बात हो मुस्लिम लॉ पे और हिंदू लॉ के ऊपर, हिंदू लॉ के ऊपर मैंने आपके सारे के सारे जो बेयर एक्ट्स हैं वो मेंशन कर दिया कि आपको जो करके जाना है सीधे सीधे वो आप कर लो ऊपर ऊपर से, खास करके इसके ऊपर सक्सेशन एक्ट के ऊपर ये वाला और ये वाला, इन चार के ऊपर अच्छी कमांड होनी चाहिए। इनके अंदर भी देखो भैया सेक्शंस के ऊपर मत जाना, जो टॉपिक्स होते हैं उनके ऊपर जाना। मैरिज क्या है, मैरिज के अंदर एसेंशियल्स क्या है मैरिज के वो देख लो, डाइवोर्स क्या है, जुडिशियल सेपरेशन क्या है, बाकी चीजें क्या है, उनको टॉपिक्स को पढ़ो, कैसे सक्सेशन काम करता है वो पढ़ो। जरा डीप में मत जाओ कि इस सेक्शन में दिया उस सेक्शन में वो सब कुछ नहीं, केवल उस पर फोकस करो कि भैया अगर प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन आया तो मैं कैसे उस प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन को आंसर कर पाऊंगा। That is the main fundamental thing that you have to take care of. उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट, वो है आपका आईपीआर का। तो कॉपीराइट, पेटेंट, डिजाइन और ट्रेडमार्क भैया कर लेना प्लीज, अच्छे से कर लेना, इसके अंदर से क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा, मान के चलो मेरी बात। और सेम चीज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के साथ भी है, इसको भी करके जाना। अब इसके अलावा मैंने पिछले वीडियो में ये भी बोला था कि सीपीसी कहीं ना कहीं आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो मेरे पास कुछ कमेंट्स आए कि सर सीपीसी आया नहीं है आपका AILET के पेपर में, तो मैं उस चीज़ को लेके यही बोलूंगा कि जो सीपीसी का पेपर है उसके बेसिकली आपको जो सब्जेक्ट है उसके अंदर अगर आप बात करते हो प्लेस ऑफ सुइंग की, तो उसके अंदर देयर आर सर्टेन टॉपिक्स जिसमें कि आप कह सकते हो कि हाँ भाई सीपीसी के अंदर उसका जिक्र है, that is why CPC becomes important. But I would say कि सीपीसी जो कि रिलेशनल क्वेश्चंस आए तो हम लोग बिल्कुल उसको अगर रूल आउट कर देंगे सीपीसी आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना है, then it will be a very very big blunder. ये ब्लंडर आप मत ही करो मेरे हिसाब से। सीपीसी के अंदर पूरी पढ़ाई नहीं करनी है मत करो, लेकिन यार एटलीस्ट वो पार्ट्स, जैसे कि आप बात करते हो रेस जुडिकाटा की, रेस सब जुडिस की, या बात करते हो प्लेंट की, आप बात करते हो कि भैया जो कोर्ट है, कोर्ट के अंदर कौन कौन से टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शंस लगते हैं, इस टाइप की जो चीज़ें है ना एटलीस्ट उनको करके जाना, या फिर जो आपका एडीआर वाला मैकेनिज्म है उसको करके जाना, बिकॉज अगर वो आप छोड़ के जा रहे हो तो कहीं ना कहीं आप ही मिस्टेक कर रहे हो। बिकॉज जो स्टूडेंट्स हैं जो कि यहाँ पे पेपर देंगे उन्होंने पीसीएसजे की तैयारी करके रखी हुई है, उन्होंने क्लैट की तैयारी करके रखी हुई है, बाकी जो एग्जाम्स उसकी तैयारी करी है, कहीं ना कहीं कभी ना कभी जिंदगी में उन्होंने सीपीसी पढ़ा जरूर है। लॉ स्कूल में भी आपने यार ध्यान रखो सीपीसी पढ़ा जरूर है। और सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि यहाँ पे AILET की तरफ से कोई भी सिलेबस, कोई भी टॉपिक्स का वो रिलीज नहीं करा गया। क्लैट पता है क्या करता है? क्लैट हमेशा एक लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट जरूर देगा कि भैया देखो ये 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 सब्जेक्ट्स हैं जिसमें से हम लोग पूछेंगे, और उसके आगे वो लोग मेंशन कर देंगे कि भाई फाइव ईयर्स और या थ्री ईयर्स के जो पढ़े हुए सब्जेक्ट्स हैं वो भी मैंडेटरी हैं। तो आपको अगर सीपीसी का नाम उन सब्जेक्ट्स की लिस्ट के अंदर नहीं दिख रहा तो आपको कंफर्म पता है कि भैया ये इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होते हुए अगर क्लैट ने मेंशन नहीं करा तो यहाँ पे ज़्यादा चांस नहीं है कि ये सब्जेक्ट आएगा। लेकिन AILET के अंदर तो मेंशन ही नहीं करा है। अगर सिलेबस के अंदर मेंशन हो, कहीं पे दिया हो कोडिफाइड, तो भैया आप मुझे बताइए कौन से लिटरेचर से आप बता रहे हो मुझे। अगर नहीं है then it is your duty कि आप जाके सीपीसी को पढ़ो, बिकॉज लास्ट के पेपर्स के अंदर प्लेस ऑफ सुइंग और बाकी जगहों से क्वेश्चंस आए हैं, एक्सप्रेसली नहीं लेकिन इंप्लाइडली जरूर आया है, तो आपको सीपीसी पढ़ना है। दैट इज माई पॉइंट यहाँ पे कि आपको क्यों उस चीज को करना है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। साथ ही में अगर आपको हमारे कोर्स में एनरोल करना है तो डेफिनेटली आप चेकआउट कर सकते हो। I wish you the very very best of luck for your future success. Bye.